आने वाले वक्त में युद्ध ताकत से नहीं तक्नीक से लड़ा जाएगा और इसी में माहिर हैं कदम ताल करते भारत के ये टेकनो वारियर्ज Cyber Warfare हो, Information Warfare हो, या फिर Space Warfare, इन्हें हर तकनीक में महारत हासिल है युद्ध जमीन पर करना हो, तो ये सेना के कमांडो बन जाते हैं और लड़ाई तकनीक की हो, तो Techno Warriors गया की Officers Training Academy में तयार हो रहे, इस सोलवे बैच के सभी अधिकारी, दरसल इंजीनियर्स भी हैं, जो इस शानदार पासिंग परेट के बार सेना के कमीशन अधिकारी बन चुके हैं इनकी महारत के कई आयां हैं, इनमें देश की आन, बान और शान के लिए लड़ने का शौरे कूट-कूट कर भड़ा हैं, ये सो किलोमीटर की रफतार से दौरते गोड़े पर बैट कर दूए, निशाना साथ सकते हैं, और आसमान में उड़ती चिडिया को भी धेर कर सकते है साथ ही साथ ये साइबर, इनफॉर्मेशन, साइकलोजिकल वार्फेर और आर्टिफीशल इंटेलिजेंस के उस्ताध हैं, बड़े से बड़े आईटी इंजीनियर को ये मात दे सकते हैं, और किसी भी हैकर का तोर इनके दिमाग में पलक जपकते कौनने लगता हैं, इन्हें तकनीक और युद्ध कला दोनों में बारीकी से निखारा गया है, इस खास TES बैज के लिए सेना स्कूल से पास आउट छातरों को चुनती हैं, और फिर उन्हें एक साल तक बेसिक मिलिटरी ट्रेनिंग देने के बाद तीन साल की इंजीनियरिंग के लिए पुने, सिकंदरा और महु में भेजा जाता है, इंजीनियरिंग के बाद ये OTA गया में एक बार फिर पहुचते हैं, जहां इनकी पासिंग आउट परेड होती है, और फिर ये सेना में कमीशन होकर बन जाते हैं, लेफटिनेट रैंक के अधिकारी, यहाँ पर ये अलग-अलग विंग में चल जाते हैं, लेकिन अधिकारी बनने के बाद भी इन्हें एक साल इंजीनिरिंग करनी होती है, ताकि ये अपनी यूनिट से जुड़ी बारीकियों को जान पाएं। कर दिए हैं, लेकिन आप एक साल इंजीनिरिंग से लोगिने के इन्हें, लेकिंग पाएं।